संगम नगरी प्रयागराज में कल से माघ मेले की शुरुआत हो रही है। सैंतालीस दिनों तक चलने वाले आस्था के इस मेले में हजारों और लाखों नहीं बल्कि कई करोड़ श्रद्धालुओं के आने की उम्मीद है। देश में एक तरफ कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर लाखों की भीड़ इकट्ठा करना किसी बड़े खतरे को दावत देने जैसा है। बात आस्था तक होती तब भी ठीक है। इस वक्त हम मौजूद हैं माघ मेला क्षेत्र के परेड ग्राउंड पर, जहां आप देख सकते हैं कि एक बड़ा प्रदर्शनी लगाए जाने की तैयार है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, सात, ऐसे दस, बीस नहीं बल्कि दो दर्जन से ज़्यादा झूले यहाँ पर लगाए जाने की तैयारी है। एक से दो दिनों के अंदर आस्था के इस मामले में झूले लग जाएंगे। यहाँ पर हज़ारों लोगों की भीड़ इकट्ठा होगी, मनोरंजन होगा, तमाशा होगा। और जो जानकारी हमें मिली है कि इन झूलों के टेंडर के लिए माघ मेला प्रशासन को एक करोड़ इक्यासी लाख रुपए मिले हैं। तो इस तरह से अगर यहाँ भीड़ इकट्ठी होगी, वो भीड़ जो सिर्फ मनोरंजन और तमाशा करने के लिए आएगी, तो यहाँ पर कोरोना का विस्फोट हो सकता है। तो समझा जा सकता है कि सवाल ये उठता है कि आखिर पौने दो करोड़ रुपए की कमाई ज़्यादा ज़रूरी है या फिर पौने दो करोड़ से ज़्यादा श्रद्धालुओं की ज़िंदगी और उनकी सेहत को खतरे में पड़ने से बचाना। पिछले 24 घंटे में यहाँ 38 और लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। 38 और लोगों के पॉजिटिव होने के बाद माघ मेला क्षेत्र में हड़कंप मच गया है। इसके साथ ही यहाँ एक्टिव केसेस की संख्या 50 का आंकड़ा पार कर गई है। पीछे चार दिनों की हम बात करें तो चार दिनों में यहाँ इक्यावन लोग संक्रमित हो चुके हैं। ये हाल तब है जब अभी यहाँ पर श्रद्धालुओं का आना शुरू नहीं हुआ है। श्रद्धालु कल से आना शुरू होंगे। अभी सिर्फ उन पुलिसकर्मियों का टेस्ट किया गया है जो यहाँ पर ड्यूटी करने के लिए यूपी के अलग-अलग ज़िलों से आए हुए हैं। तो समझा जा सकता है कि मेले में भीड़ के आए बिना जब 50 से ज़्यादा लोग संक्रमित हो गए हैं तो ऐसे में जब यहाँ रोज़ाना लाखों की भीड़ आएगी, ये सड़कें भीड़ की, श्रद्धालुओं की भीड़ से पट जाएंगी, यहाँ तिल रखने तक की जगह नहीं होगी, घाटों पर तिल रखने तक की जगह नहीं होगी, तो हालात किस तरीके से बेकाबू हो सकते हैं। तो यही वजह है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी इस मामले में एक मेले पर पाबंदी लगाए जाने की मांग को लेकर एक जनहित याचिका दाखिल की गई है। इस जनहित याचिका पर आज सुनवाई भी हो सकती है। जनहित याचिका में माघ मेले पर पाबंदी लगाए जाने और भीड़ को नियंत्रित किए जाने की मांग की गई है। अदालत से इस मामले में दखल दिए जाने की गुहार लगाई गई है और दलील ये दी गई है कि जिस तरह से पिछले साल हरिद्वार में लगे कुंभ मेले में तमाम दावे किए गए थे और उसके बाद मेले को बीच में ही रोकना पड़ा था, तो कमोवेश वही हालात प्रयागराज के माघ मेले में भी हो सकते हैं। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।